कर्ण और श्री कृष्ण दोनों महाभारत के ऐसे महान किरदार हैं जिन्होंने अपने गुणों से सबको प्रभावित किया है। महाभारत महाकाव्य में एक ऐसा अध्याय भी आया जब श्री कृष्ण और कर्ण के बीच एक अद्भुत वाक युद्ध हुआ। यह युद्ध किसी भौतिक अस्त्र शस्त्र से नहीं, बल्कि ऐसे अस्त्रों से लड़ा गया जिनसे एक महान चरित्र का निर्माण होता है। कर्ण ने ऐसे ऐसे तर्क दिए कि कोई भी उनसे घायल हो जाता, किंतु उन सब तार्किक अस्त्रों को श्री कृष्ण ने किस प्रकार अपने सुदर्शन चक्र की धार जैसे तर्कों से काटा, हम आपको बताते हैं। जब महाभारत युद्ध शुरू होने वाला था, तब कौरव और पांडव दोनों अलग-अलग राज्यों से अपनी ओर से युद्ध करने के लिए उनसे बात कर रहे थे। तब श्री कृष्ण ने स्वयं कर्ण को पांडवों के पक्ष में लाने का निश्चय किया। श्री कृष्ण को पता था कि इस महायुद्ध में सिर्फ एक योद्धा के पांडवों की तरफ आ जाने से उनकी जीत निश्चित हो जाएगी और छोटे भाइयों के हाथ एक बड़े भाई का वध भी नहीं होगा। कृष्ण और कर्ण के मध्य जो बात और तर्कों के बाण चले वे इस प्रकार हैं। कर्ण ने श्री कृष्ण से पूछा, केशव, मेरी माता का नाम राधा है और मैं राधे के नाम से ही जाना जाता हूं, किंतु मैं जानता हूं कि मुझे जन्म देने वाली माता किसी क्षत्रिय कुल की माता है। मुझे पैदा करते ही मेरी माता ने मुझे त्याग दिया। हे केशव, क्या यह मेरी गलती है कि मेरी उस माता ने एक अवैध बच्चा पैदा किया? मेरी माता ने समाज और तिरस्कार के डर से एक नन्हे बालक को त्याग दिया। हे केशव, द्रोणाचार्य ने मुझे इसलिए शिक्षा नहीं दी क्योंकि मैं किसी राजकुल में जन्मा क्षत्रिय नहीं था। मैंने उनसे पूछा था कि अगर आप सिर्फ क्षत्रिय और राजकुल के बच्चों को ही शिक्षा देते हैं तो किस हक से आप अपने पुत्र अश्वत्थामा को शिक्षा दे रहे हैं? वो ना तो जन्म से क्षत्रिय है और ना ही राजकुल में जन्मा। हे केशव, शिक्षक का धर्म है कि उसे शिक्षा को हर उस लायक शिष्य को देना चाहिए जो उसे सीखना चाहता है। मुझे नकार कर उन्होंने उस आदरणीय क्षत्रिय शिक्षा का घोर अपमान किया था, क्योंकि मैं उन सब मापदंडों पर खरा था जो एक अच्छे शिष्य में होने चाहिए। केशव, फिर परशुराम जी ने मुझे शिक्षा दी। मैंने पूरा तन और मन लगाकर उनकी शिक्षा को ग्रहण किया। मैंने उन्हें एक पिता समान प्रेम किया, किंतु उन्होंने ही मुझे घोर अभिशाप दे दिया। गुरु द्रोणाचार्य ने मुझे एक क्षत्रिय न मानकर मुझे शिक्षा से वंचित किया, तो गुरु परशुराम ने मुझे एक क्षत्रिय मानकर मुझसे अपनी सिखाई विद्या भूल जाने का भयंकर अभिशाप दे दिया।
हे केशव, इसमें मेरी क्या गलती थी कि मुझे अपने कुल का ही पता नहीं था। फिर एक गाय के मालिक ने मुझे सिर्फ इसलिए श्राप दे दिया क्योंकि एक गलती की वजह से मेरा तीर उसकी गाय को लग गया था। केशव, मैंने कभी किसी निर्बल पर प्रहार नहीं किया। हाँ, वो जो भी हुआ वह एक नियति थी और सब अनजाने में हुआ, किंतु अनजाने में किए अपराध की इतनी बड़ी सजा शायद ही किसी को मिली हो। अभी भी श्री कृष्ण बिना कुछ कहे सिर्फ सुने जा रहे थे और कर्ण अपने मन पर लगे घाव का वर्णन करते जा रहे थे। केशव, बार बार मेरा अपमान किया जाता रहा। द्रौपदी के स्वयंवर में भी मुझे सिर्फ इसलिए अपमानित किया गया क्योंकि मैं एक सूत पुत्र था। मैं उस समय स्वयंवर में उपस्थित किसी भी योद्धा को हराने में सक्षम था। केशव, मेरे पास आज जो भी है वो सब मेरे मित्र दुर्योधन की वजह से है। मेरे जीवन का कारण सिर्फ दुर्योधन है केशव, सिर्फ दुर्योधन। मैं जानता हूं कि दुर्योधन हठी है और अक्सर गलत और अधर्म कर बैठता है, किंतु मैं खुद को दुर्योधन को सौंप चुका हूं। अब आप ही बताओ कि मेरे लिए कोई भी धर्म दुर्योधन से कैसे बड़ा है। कर्ण अपने मन की सारी पीड़ा श्री कृष्ण के सामने रखकर उनकी ओर देखने लगे। कृष्ण भी हल्के से मुस्कुराए और बोले, कर्ण, मेरा जन्म जेल में हुआ। मेरी मृत्यु तो जन्म से पहले ही मेरा इंतजार कर रही थी। मुझसे पहले पैदा होने वाले बालकों को मेरे मामा ने ही मौत के घाट उतार दिया था। जिस रात मेरा जन्म हुआ उसी रात मैं अपने जन्म देने वाले माता-पिता से अलग कर दिया गया। हे कर्ण, तुम्हारा बचपन फिर भी युद्ध कला सीखने में बीता, मेरा बचपन तो गौशाला में बीता। कर्ण, तुम्हें परशुराम जी जैसे महान गुरु से शिक्षा प्राप्त करने को मिली। मेरी शिक्षा की शुरुआत तो मेरे 16 साल के होने पर ऋषि संदीपनी के गुरुकुल से शुरू हुई थी। हे कर्ण, न जाने कितनी बार मुझे मारने के लिए मुझ पर प्रहार किया गया। मुझे अपने समुदाय को जरासंध से बचाने के लिए अपना गांव तक त्यागना पड़ा था। मुझे रणछोड़ दास तक की उपाधि दे दी गई थी। कर्ण, अगर दुर्योधन इस युद्ध में जीत जाए तो इस जीत का सबसे ज्यादा श्रेय वो तुम्हें देगा। निश्चय ही तुम इसके अधिकारी भी हो, किंतु अगर इस युद्ध में धर्मराज युधिष्ठिर की जीत हुई तो मुझे क्या मिलेगा? समाज मुझे इस युद्ध के लिए जिम्मेदार ठहराएगा और शायद मुझे किसी के भयंकर शाप का भी सामना करना पड़े। किंतु फिर भी मैं इस युद्ध में धर्म का साथ देने के लिए खड़ा हूं। हे कर्ण, भले तुम पांडवों की तरफ से युद्ध मत करो, किंतु धर्म की ओर युद्ध करने से तुम्हें कोई नहीं रोक सकता। इस संसार में प्रकृति ने सबके जीवन को विभिन्न चुनौतियों से भरा है। निश्चय ही उन कठिन चुनौतियों को पार कर पाना मुश्किल है, लेकिन आपके मन और विवेक को हमेशा सही धर्म का पता होता है। हे महान धनुर्धर, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि जीवन ने आपके साथ कितना कठोर व्यवहार किया, आप कितनी बार अपमानित हुए, कितनी बार आपको कष्ट सहने पड़े। फर्क सिर्फ इस बात से पड़ता है कि उन विकट परिस्थितियों में आपने कैसी प्रतिक्रिया दी। क्या कष्टों ने आपको धर्म के मार्ग से हटा दिया या आपने उन कष्टों को धर्म के मार्ग पर रहते हुए पार किया। जीवन की कोई भी चुनौती हमें अधर्म के मार्ग पर जाने का अधिकार नहीं देती कर्ण। जीवन कुछ बिंदुओं पर कांटों से भरा हो सकता है, किंतु तुम अपने कदम किस प्रकार उठाते हो उसी से सारा फर्क पड़ता है। इतना समझाने के बाद भी कर्ण उस व्यापक धर्म को नहीं पहचान पाए जिसकी श्री कृष्ण बात कर रहे थे और दुर्योधन का साथ देने को ही अपना धर्म माने रहे। कर्ण ने निसंदेह अपना धर्म पूरी निष्ठा से निभाया, किंतु वे उस धर्म को भूल गए जो इस सृष्टि को चलाता है, वह धर्म जिसके नष्ट हो जाने पर पूरी मानव सभ्यता ही नष्ट हो जाएगी। श्री कृष्ण लगातार कर्ण को अलग-अलग दिशा से धर्म का मार्ग समझाते रहे, किंतु हर बार दुर्योधन के प्रति निष्ठा ने कर्ण को अपनी ओर खींच लिया। कृष्ण व्यापकता में बात करते हैं और धर्म का सही स्वरूप समझाते हैं, किंतु उस धर्म को कुछ ही लोग समझ पाते हैं और मुट्ठी भर लोग ही उस पर चल पाते हैं। कर्ण ने उस मार्ग को समझ तो लिया, किंतु वे उस पर चलने में विफल हो गए और कृष्ण को प्रणाम कर वहां से चले गए। आपको श्री कृष्ण और कर्ण की बातचीत में किसका पक्ष ज्यादा मजबूत लगा और क्यों, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अपने प्रियजनों तक यह ज्ञान पहुंचाने के लिए वीडियो को सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। सब्सक्राइब बटन के बगल में बनी छोटी सी घंटी भी बजा दीजिए। जय श्री कृष्ण, हर हर महादेव।